गनेश चतुर्थी तियोहार को देश के अनहिस्सों के साथ साथ जमू में भी श्रद्ध भाव से मनाया जाता है दस दिनों तक चलने वाला गनेश चतुर्थी उत्सव इस बार 2 सितंबर से शुरू हो रहा है गनेश चदुर्दी पर लोग अपने घरों में गनेश भगवान को विराजमान कराते हैं और गनेश महत्सव के अंतिम दिन भगवान गनेश जी की मूर्तियों का विसरजन किया जाता है जमू के गांदी नगर स्थित लक्ष्मी नारायन मंदिर में भी गनेश मौतसव को धूमधाम से मनाया जाता है जिसको लेकर तैयारियां पूरी की जा रही है मंदिर परिसर में इस बार 16 फीट उंची भगवान श्री गनेश जी की मूर्ती स्थापित की जा रही है गनेश जी जो हमारे 33 कोट देवी देवता है इनके परमुक देव अगर गन्य देव गनेश जी है और गनेश जी का उत्सब आप जो है यहां नहीं भगवान सीव के साधी में भी मनाई गई है इसलिए कि भगवान सीव के पुत्र गनेश जी राम चेत्र मानस के बालकांड के सो नमबर दोहा को देखिए उसमें लिखा है मुनियन उसासन गन्पतिही पूजव संभुभवानी जो सुनि संसे करे जनी सुर अनादी जी जानी अनादी देव गनेश जी है और गनेश जी की दो पत्निया हैं जिनका नाम रिद्धी और सिद्धी है जो रिद्धी सिद्धी की भी काम ना करते हैं उन्हें भी गनेश जी की पूज़न करना पड़ता है और इनके दो पुत्र हैं सुभ और लाब अगर जो सुभ चाहते हैं जो अपने आपको लाब चाहते हैं कल्यान चाहते हैं तो गनेश जी जो अगरगन्य देव हैं इसलिए गनेश जी का पूज़ जो है यह हमारे अगरगन्य देव हैं इसलिए हम सबसे पहले गनेश जी की पूजन करते हैं और गनेश जी के वल हम मुझा के साथ में मनाया जाता है